नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल मैरी सी केंपस पे दोस्तों आपके लिए खुश खबरी है हरियाना पब्लिक सर्विस कमिस्टन ने हरियाना सिविल सर्विसिज के लिए जोब का नोटिफिकेशन जारी किया है तो चलिए दोस्तों जानते हैं इसके बारे में दोस्तों एडवर्टाइजमेंट नंबर 3-2020 है फारम शुरू ओने की डेट 3 मारच है और लास्ट डेट दोस्तों 2 अप्रेल रहेगी दोस्तों फारम आपको ओनलाइन तरिके से अपलाई करना है और इस साइट से दोस्तों आप फोर्म अपलाई कर सकते हो इसका लिंक मैं न वकेंसी बताई गई हैं HCS हरियाना सिविल सर्विसिज एक्जीक्यूटिव ब्रांच के अंदर 48 वकेंसी हैं DSP की दोस्तों 7 वकेंसी हैं ETO एक्साइजेंड टेक्सेशन ओफिसर की 14 वकेंसी हैं DFSC District Food and Supply Controller की दोस्तों यहां पे 5 वकेंसी हैं A-Class तहसिलदार की 4 वकेंसी हैं ARCS Assistant Registrar Corporative Society के अंदर दोस्तों यहां पे 1 वकेंसी है उसके बाद दोस्तों A-E-T-O Assistant Excise and Taxation Officer की दोस्तों यहां पे 5 वकेंसी हैं B-D-P-O Block Development and पंचायत ओफिसर की 46 वकेंसी हैं Traffic Manager की दोस्तों 3 वकेंसी है D-F-S-O District Food and Supply Officer की यहां पे 2 वकेंसी है A-E-O Assistant Employment Officer की दोस्तों यहां पे 21 वकेंसी है तो टोटल दोस्तों यहां पे 156 वकेंसी बताई गई हैं दोस्तों यहां पे exam का tentative schedule बताया गया है परी exam मई जून 2021 के अंदर मेंस exam आपका अगस्त के अंदर और दोस्तों जो आपका personality test यानि की interview बाद में आपको inform कर दिया जाएगा दोस्तों तीन stage के अंदर यह exam होता है परी, मेंस और उसके बाद interview होता है तो दोस्तों परी के अंदर आपके total दो paper होएंगे, एक general studies का और एक होगा civil services aptitude test होएगा दोस्तों दोनों ही paper 600 number के होँगे, यानि कि आपका जो परी है वो totally यहाँ पे 200 number का रहेगा दोस्तों यहाँ पे objective type question आएंगे, 22 hour दोनों exam की duration रहेगी पेपर आपका bilingual होगा, हिंदी और English के अंदर, one fourth की दोस्तों यहाँ पे negative marking रहेगी दोस्तों जो आपका paper second है, civil services aptitude test, यह सिर्फ qualifying nature का होगा यानि कि 33% से आपको इसको qualify करना है, इसके बाद दोस्तों mains exam की बात करें यह descriptive type इसके अंदर paper होँगे, इसके अंदर दोस्तों आपके च्यार paper होँगे English, 100 number का, Hindi, 100 number का, General Studies, 200 number और एक आपका दोस्तों optional subject होगा जो 200 number का होगा, यानि कि total आपका means दोस्तों, 600 number का आपका means होगा दोस्तों, यह आपके यहाँ पे optional subject की list है, जो कि आप अपना subject यहाँ से चुन सकते हो दोस्तों, दोस्तों, total 29 subject हैं, जिन में से आप एक subject को चुन सकते हो अपने interest के इसाब से दोस्तों, यहाँ पे यह बताया गया है, कि आपके तीन subject compulsory रहेंगे English, Hindi और General Studies, दोस्तों, यहाँ आपके तीन subject यहाँ पे compulsory रहेंगे दोस्तों, mains के अंदर आपके paper की duration 3 hour रहेगी और आप अपने answer, Hindi या English किसी भी language के अंदर लिख सकते हो दोस्तों, उसके बाद होगा आपका interview इंटर्विव दोस्तों, आपका total 55 नंबर का यहाँ पे इंटर्विव रहेगा दोस्तों, यहाँ पे यह list दी गई है कि किस type की post यहाँ पे निकाली है जहां से आप check out कर सकते हो दोस्तो, age limit की बात करें तो DSP की post को छोड़के 18 से 42 की age तक आप apply कर सकते हो और DSP की post के लिए दोस्तों, यहाँ पे जो age है 18 से 27 साल के बीच यहाँ पे age मांगी गई है दोस्तो, age relaxation की बात करें SC-ST candidate को 5 साल की छूट मिलेगी BC candidate को भी 5 साल की छूट मिलेगी दोस्तों, अगर कोई military के अंदर service कर रहे हैं और service के दुरान अगर वो disable हो जाते हैं और उनकी wife यदि apply करती है तो उनको भी यहाँ पे 5 साल की छूट दी जाएगी दोस्तों, widow और किसी ladies का अगर तलाक हो रखा है तो उसको भी यहाँ पे 5 साल की छूट दी जाएगी दोस्तों, अगर कोई अपने पती से अलग रह रही है लेडि जदि तो उसको भी यहाँ पे 5 साल की छूट दी जाएगी Unmarried woman को यहाँ पे 5 साल की छूट और दोस्तो एक्स सर्विसमेन के लिए भी यहां पे विशेज छूट बताई गई है दोस्तो डिसेबल परसन के कोई यहां पे 5 साल की छूट मिलेगी अगर डिसेबल परसन SC, ST और BC कटेगरी से है तो दोस्तो उसको 5 साल और एक्स्ट्रा यहां पे छूट दी जाएगी दोस्तो अगर कोई हरियाना गोर्मेंट के किसी डिपार्टमेंट या बोर्ड के अंदर काम कर रहा है तो दोस्तो उसके लिए भी यहां पे विशेज छूट दी गई है दोस्तो DSP की पोस्ट के लिए age 18 से 27 साल मांगी गई थी लेकिन अगर candidate SC, ST, BC और EWS से है तो दोस्तो उसको 5 साल की छूट यहां पे दी जाएगी दोस्तो अगर कोई candidate high court या subordinate court के अंदर अगर उसने काम कर रख्या है कम से कम 4 साल के लिए तो उसके लिए भी यहां पे विशेश छूट दी गई है दोस्तो यहां पे DSP की पोस्ट के लिए physical standard बताया गया है male के लिए दोस्तो 5-7 height होनी चाहिए 33 inch chest होनी चाहिए और फुलाव के साथ दोस्तो 35 inch उसकी chest होनी चाहिए female की दोस्तो यहां पे 5-2 height होनी चाहिए दोस्तो अगर qualification की बात करें तो आपके पास bachelor degree होनी चाहिए चाहिए आपने art, science या commerce किसी भी stream से करक्खी हो या दोस्तो इसके equivalent अगर कोई आपने degree करक्खी है किसी recognized university से तो भी आप apply कर सकते हो दोस्तो application fees की अगर आप बात करें तो general male candidate और अगर कोई reserved category से है लेकिन वो हरियाना से बाहर का apply करता है तो दोस्तो उसको यहां पे 1000 रुपे fees पे करनी पड़ेगी दोस्तो general female candidate और बाहर से अगर female apply करती है चाहिए वो reserved category की क्यों ना हो तो उनको दोस्तो डाइसोर पे fees यहां पे पे करनी पड़ेगी दोस्तो SC, BCA, BCB, ESM और EWS male और female candidate को यहां पे डाइसोर पे fees पे करनी पड़ेगी दोस्तो अगर कोई candidate 40% या उससे ज्यादा disable है तो उसको यहां पे कोई भी fees पे करनी नहीं है दोस्तो इस site से आप apply कर सकते हो इसका link मैं नीचे description box में दे दूँगा जहां से आप apply कर सकते हो Thank you दोस्तो ऐसी नई नई अपडेट पाने के लिए Marysi Campus चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना और दोस्तो Marysi Campus के नाम से हमारा Facebook पेज और Instagram पेज है दोस्तो दोनों का link में नीचे description में दे दूँआ जहां से आप जाके उनको follow कर सकते हो Thank you दोस्तो